नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel news study point में। बिहार बोर्ड के द्वारा मैट्रिक इंटर सभी स्टूडेंट का सेंटअप परीक्षा स्कूल और कॉलेज में आयोजित हो रही है। सेंटअप परीक्षा का आप लोग को बिहार बोर्ड के द्वारा रिजल्ट डेट भी घोषित कर दिया गया है। जितने भी स्टूडेंट का आप लोग को एग्जाम हुआ उसका रिजल्ट भी बिहार बोर्ड के द्वारा जारी किया जाएगा। इस वीडियो में आप लोग को जानेंगे कि रिजल्ट को कैसे आप लोग को चेक करना होगा, क्या बिहार बोर्ड के द्वारा ऑफिशियल वेबसाइट पर रिजल्ट को जारी किया जाएगा, साथ ही साथ कितना नंबर पास रहेगा और कब तक आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा। कंटिन्यू इस वीडियो में पूरी प्रोसेस बताने वाला हूँ टेंथ और ट्वेल्थ दोनों स्टूडेंट को, तो वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं, बताइएगा कि इंटर की परीक्षा की तैयारी आपको फाइनल एग्जाम की तैयारी पूरी तरह से आप लोग को कंप्लीट कर लिया गया है और इसके लिए आप लोग को पूरी तैयार है बिहार बोर्ड एग्जाम लेने के लिए। वहीं मैट्रिक वाले और इंटर वाले स्टूडेंट को यहाँ पर सेंटर परीक्षा की कार्यक्रम भी आयोजित किया गया है। इंटर वाले स्टूडेंट का आप लोग को उन्नीस से सात नवंबर के बीच में आप लोग को सेंटर परीक्षा आयोजित होगा। वहीं मैट्रिक वाले स्टूडेंट को बारह से बीस नवंबर के बीच में सेंटर परीक्षा लेने का अनुमति दिया गया है। इसके बाद आप लोग को देख सकते हैं इसके बीच में डीओ आप लोग इसके बीच में डीओ भी देखेंगे परिणाम, यानी जो आपका सेंटर परीक्षा होगा उसका परिणाम यानी रिजल्ट जो है डीओ भी देखेंगे, यानी डीओ कार्यालय में आप लोग को परिणाम को देखा जाएगा कौन सा स्टूडेंट का कितना नंबर आया है और कितना नंबर स्टूडेंट कितना स्टूडेंट उपस्थित हुए थे, कितना वहाँ पर आप लोग को एडमिशन था। तो इन सभी बातों को लेकर आप लोग को परिणाम देखने के लिए डीओ को निर्देश दिया गया है सभी डिस्ट्रिक्ट के डीओ को। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोग को बताया गया है, जो देख सकते हैं आप लोग को बिहार बोर्ड के द्वारा ऑफिशियली जो जानकारी दिया गया है वो जानकारी पर आप लोग को सीधे मैं स्पष्ट रूप से आप लोग को बता देना चाहता हूं कि बोला गया है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने सभी के लिए निर्देश जारी किया और इसके लिए कहा है कि निर्धारित तिथि में सेंटअप को लेकर आप लोग को परिणाम डीओ कार्यालय में उपलब्ध कराना होगा। यानी यह स्पष्ट हुआ कि जो भी स्टूडेंट का इस बार आप लोग को सेंटअप परीक्षा हुआ है उसका परिणाम आप लोग को कॉपियों को मूल्यांकन सभी स्कूल और कॉलेज वालों को करना है और उसके बाद उसका परिणाम यानी जो रिजल्ट होगा वो डीओ कार्यालय में आप लोग को उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया है टेंथ और ट्वेल्थ दोनों स्टूडेंट को। यानी यह स्पष्ट हुआ कि आप लोग को जो भी स्टूडेंट का सेंटअप परीक्षा जिस स्कूल और कॉलेज में हुआ है वहाँ के आप लोग को टीचर के द्वारा आपका कॉपियों को मूल्यांकन किया जाएगा। कॉपियों को मूल्यांकन के बाद आप लोग को स्कूल के माध्यम से आप लोग को रिजल्ट को तैयार किया जाएगा, कौन सा स्टूडेंट का कितना नंबर आया है और कितना स्टूडेंट यहाँ पर आप लोग को पास किए हैं, सभी स्टूडेंट को यहाँ पर आप लोग को बताया जाएगा। साथ ही साथ आपको बता देना चाहता हूँ कि इंटर को आप लोग को मैट्रिक दोनों स्टूडेंट को आप लोग को पूरी तरह से रिजल्ट तैयार करने के बाद आप लोग को डीओ कार्यालय में उपलब्ध कराना होगा और वहाँ पर डीओ के द्वारा देखा जाएगा, सभी डिस्ट्रिक्ट को डीओ कार्यालय में उपलब्ध रहेगा और उसके बाद डीओ देखेंगे कितना स्टूडेंट पास किए और कितना फेल किए हैं। आपको सेंटर परीक्षा में वह सभी सब्जेक्ट में आप लोग को तीस नंबर लाना अनिवार्य होगा, तभी आप लोग को पास कीजिएगा। जो स्टूडेंट सेंटर परीक्षा में आप लोग को पास करते हैं उन्हीं स्टूडेंट को आप लोग को फाइनल एग्जाम का एडमिट कार्ड को जारी किया जाता है। यानी आप लोग को सेंटर परीक्षा बिहार बोर्ड के द्वारा इसलिए लिया जाता है कि इसमें आप लोग को क्वालिफाई करना सभी स्टूडेंट का अनिवार्य होता है। ये आप लोग को जाँच कर लिया जाता है पहले कि स्टूडेंट एग्जाम देने लायक है या नहीं। अगर बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो सेंटअप परीक्षा अगर नहीं देते तो वैसे में आप लोग को उन सभी स्टूडेंट को फेल कर दिया जाता है और फाइनल एग्जाम का एडमिट कार्ड जारी नहीं किया जाता है, जिससे स्टूडेंट एक साल वंचित रह जाते हैं। तो स्टूडेंट को सेंटअप परीक्षा देना और यहाँ पर आप लोग को आसानी से इसमें आप लोग को महज तीस नंबर लाना है। आपका स्कूल और कॉलेज में वहाँ पर आप लोग को सेंटअप परीक्षा लिया जाएगा, सभी स्कूल और कॉलेज टीचर के माध्यम से आप लोग को लिया जाएगा। और सभी आप लोग को स्कूल कॉलेज वाले ये नहीं चाहते हैं कि टीचर यहाँ से आप स्टूडेंट फेल हो और यहाँ से आप लोग को ख़राब रिजल्ट हो। सभी स्टूडेंट का रिजल्ट बनाकर देते हैं बिहार बोर्ड को। आपका भी रिजल्ट इसी तरीका से दिया जाएगा और आपको फाइनल एग्जाम के लिए इस तरीका से आप लोग को मैटर देखने को नहीं मिलेगा। फाइनल एग्जाम के लिए आप लोग को सभी स्टूडेंट को तैयारी अच्छे ढंग से करना है। अगर आपकी तैयारी कुछ भी नहीं हुआ है तो इस चैनल पर आप लोग को ऑब्जेक्टिव को अच्छी ढंग से तैयारी करवाई जाती है टेंथ और ट्वेल्थ दोनों स्टूडेंट को। तो एग्जाम में अच्छा प्रदर्शन करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी को प्रेस कर लीजिएगा और साथ ही साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।